आपके पास Redmi A2 plus A2 कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप data limit को कैसे रिमूव कर सकते हैं, टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं या फिर डेटा वार्निंग को। तो इसके लिए आप यहाँ पे सिक्योरिटी पे क्लिक कर लेंगे। सिक्योरिटी पे जाने के बाद यहाँ पे आपको डेटा यूसेज का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे सिम वन के लिए अलग है, सिम टू के लिए अलग है, तो इस टाइप से ऑप्शन है। तो आप यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। सिम वन का इतना ऑप्शन है और सिम टू का इतना ऑप्शन है। अब सिम टू में इतना सा ऑप्शन इसलिए दिखा रहा है ना क्योंकि मेरा अभी जो नेट है वो सिम वन से चल रहा है और जो भी data limit मैंने सेट किया हुआ है सिम वन में सेट किया है, इस वजह से, ठीक है। तो एक बार आप सेट कर लेंगे तो डेली data limit भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब डेटा वार्निंग आपको बंद करना है तो यहाँ से आप बंद कर सकते हैं, ठीक है। और डेटा डेली वाला भी मैंने बंद कर दिया है। और इसके बाद यहाँ पे इसको बैक कर लेंगे। इसके बाद डेटा यूसेज आपका ये वाला भी बंद कर दिया है। इसके बाद बैक कर लेंगे तो देख सकते हैं कि data limit मैंने यहाँ से हटा दिया है। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर लीजिएगा data limit की। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।